ठंड का मौसम है और ऐसे मौसम में सर्दी, जुकाम, बुखार, खांसी, बलगम, सीने में जकड़न, ये ऐसी आम समस्या है जिससे आजकल हर कोई परेशान है। तो ऐसे में इन बीमारियों से बचने के लिए और अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए आज मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ Honey Ginger garlic soup. और ये कोई नॉर्मल सूप नहीं है, इस सूप के अनगिनत फ़ायदे हैं। तो इसको कैसे बनाना है, कैसे पीना है, झटपट से वीडियो को देख लेते हैं। तो आज का हेल्दी और टेस्टी सूप बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है 50 ग्राम अदरक और इसको मैंने पानी से धो के साफ़ कर लिया है। साथ में मैंने यहाँ पे ली है पूरी एक कली लहसुन की। मैंने यहाँ पे देसी लहसुन ली है, आपके पास जो है आप वो यूज़ कर सकते हैं। अगर आप लहसुन नहीं भी खाते हैं तो बिना लहसुन का सूप बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो पहले हम क्या करेंगे, लहसुन को अदरक को अच्छे से गैस पर रख के भून लेंगे। इससे जो कच्चापन होगा अदरक का लहसुन का ख़त्म हो जाएगा और जो स्मोकी टेस्ट आएगा वो सूप में पीने बहुत अच्छा लगता है। अदरक के लहसुन के तो अपने अनगिनत फ़ायदे हैं, फ़ायदे बताने बैठेंगे तो वीडियो ख़त्म हो जाएगी, इनके फ़ायदे नहीं ख़त्म होंगे। तो बस अलटते पलटते हमें इनको भूनना है ताकि अंदर तक ये पक जाए और बाहर से अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। और ये देखिए मैंने यहाँ पर अलटते पलटते अच्छे से भून लिया है। देखने में लग रहा है जल गया लेकिन जला नहीं है, अंदर तक पक गया है, बाहर से बहुत अच्छे से भुन गया है। एकदम बेस्ट स्मोकी टेस्ट आएगा इस तरह से। तो बस हम गैस को बंद कर देंगे, अच्छे से पक गया है और इसको निकाल लेंगे हम फटाफट प्लेट में। और इनको साफ़ कैसे करेंगे, हम यूज़ कैसे करेंगे, सूप कैसे बनाएंगे, तो उसके लिए आपको वीडियो को स्किप नहीं करना है, पूरा देखना है। तो मैंने एक बर्तन में लिया है पानी, साफ़ पानी है ये। इसमें डाल देंगे हम अदरक और लहसुन को और हाथों से रगड़ते हुए हम सारे जले हुए पार्ट को निकाल देंगे। इस तरीके से साफ़ करना बहुत ही आसान होता है, फटाफट ही साफ़ हो जाएंगे। और ये इतने नरम है कि देखिए हाथ लगाते टूट गए हैं, मतलब अंदर तक ये अच्छे से पक गया है। जो स्ट्रॉन्ग फ्लेवर होता है, कच्चापन होता है, जो खाने में लगता है वो आपको नहीं लगेगा, कच्चापन ख़त्म हो गया इनका। और ये देखिए मैंने यहाँ पे दो पानी से धो लिया था इनको ताकि जितना जला मटेरियल है ऊपर का वो निकल जाए। तो ये एकदम से पक के तैयार हो गए हैं, लहसुन भी अच्छे से पक गया है, गल सा गया है। तो यहाँ पे आपकी मर्जी, आप चाहें तो इनको चाकू से साफ़ कर लीजिए या आप चाहें तो हाथों से साफ़ कर लीजिए। ये एकदम से गल गए हैं तो हाथों से निकल जाएंगे। ये देखिए तो यहाँ पे लहसुन अच्छे से पक गया तो हाथों से निकल जा रहा है। और यहाँ पे लहसुन का छिलका हटाने के बाद में देखिए लहसुन साफ़ हो गया है। अब हम क्या करेंगे, फटाफट अदरक को भी छील लेंगे। तो मैंने यहाँ पे चम्मच लिया है, इस तरीके से अदरक को साफ़ करना बहुत ही आसान होता है। तो फटाफट हम सारी अदरक को भी छील लेंगे। ये देखिए कितने आसानी से छिल जा रहा है। और अदरक और लहसुन को छीलने के बाद में अब इसका हम बनाएंगे पेस्ट। तो पेस्ट बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया मिक्सी का जार, इसमें डाल देंगे हम अदरक के टुकड़े और लहसुन। और इसका हमें बिल्कुल बारीक पेस्ट बनाना है, तो जितना पानी आपको लगेगा आप उतना पानी डाल के पीस लीजिएगा इसको।
तो ये देखिए मैंने यहाँ पे अदरक और लहसुन को बिल्कुल बारीक होने तक अच्छे से पीस लिया है और इसको पीसने के लिए मैंने यहाँ पे वन फोर्थ का पानी डाल दिया था। पेस्ट जितना चिकना बनेगा आपका सूप उतना अच्छा बनेगा। तो ये देखिए यहाँ पे अदरक लहसुन अच्छे से पिस गया है। अब इसका सूप कैसे बनाएंगे, तो सूप बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है सॉस पैन। इसमें डाल देंगे हम सारा पेस्ट। बहुत ही आसान, बहुत ही डिफरेंट और बहुत बहुत हेल्दी सूप की रेसिपी है, ज़रूर ट्राई करिएगा। अब इसमें डाल देंगे थोड़े से खड़े मसाले। तो मैंने यहाँ पे लिया है दो तेज़पत्ता जिसको मैंने धो लिया है। साथ में जाएगा चार से पाँच लौंग फ्लेवर के लिए। एक टुकड़ा दालचीनी का मैंने यहाँ पे लिया है। छोटी आधी चम्मच मैंने यहाँ पे लिया है पिसी हुई काली मिर्च। साथ में जाएगा एक चौथाई हल्दी पाउडर। और फ्लेवर के लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक चम्मच नमक। तो मैंने यहाँ पे काला नमक लिया है, हमें यहाँ पे रेगुलर सफ़ेद नमक नहीं यूज़ करना है। अब इतने सूप के लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक लीटर पानी, क्योंकि जो सूप है इसको हमें पतला ही पीना है, बहुत गाढ़ा सूप हम नहीं पियेंगे क्योंकि बहुत स्ट्रॉन्ग होता है। तो एक लीटर पानी इतने सूप के लिए बिल्कुल परफेक्ट रहेगा। अच्छे से मिला देंगे। ये सूप बहुत बहुत हार्ड होता है, तो आप इसे बहुत ज़्यादा कंज्यूम मत करिएगा। तो इसको हमें पतला ही रखना है, बहुत गाढ़ा नहीं रखेंगे। अच्छे से मिला दिया है मैंने, देखिए, ताकि जो लम्स हो ख़त्म हो जाए। तो ये देखिए सूप का कलर कितना अच्छा आया है। अब हम इसको गैस पर रख के पकाएंगे। तो मैंने गैस को ऑन कर दिया है। पहले इसको हम हाई फ्लेम पकाएंगे, जब एक उबाल आ जाएगी फिर हम गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए एक उबाल आने के बाद में अब हम क्या करेंगे, पहले मिला देंगे और इसको हमें चार से पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पकाना है। ज़्यादा सूप को हम नहीं पकाएंगे क्योंकि अदरक लहसुन पहले से पका हुआ है, तो सिर्फ पाँच मिनट के लिए पकाएंगे ताकि जो पानी है उसके अंदर अच्छा सा फ्लेवर आ जाए और जो मसाले हैं उनका जो फ्लेवर है, उनकी जो बेनिफिट्स हैं वो पानी में अच्छे से आ जाए। और यहाँ पे पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे सूप को मैंने पका लिया। ये देखिए सूप का जो कलर है कितना चेंज हो गया है, हल्का गाढ़ा सा हो गया है। साथ ही साथ जो सूप की क्वांटिटी हुई कम हो गई है। तो हम क्या करेंगे, फटाफट गैस को बंद कर देंगे। इसको हमें बहुत नहीं पकाना है, सारे जो मसालों का फ्लेवर है सूप में आ गया है। जब हम गैस को बंद कर देंगे उसके बाद हम डाल देंगे इसमें हल्की सी खटास के लिए एक चम्मच नींबू का रस। इससे बहुत अच्छा टैंगी फ्लेवर आएगा। साथ में टेस्ट को और बढ़ाने के लिए, सूप को और हेल्दी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है हनी यानी शहद। इसका हम एक चम्मच डाल देंगे। आप चाहे दो चम्मच भी डाल सकते हैं अगर आपको मीठा पसंद है, लेकिन हल्के खट्टे मीठे टेस्ट के लिए मैंने यहाँ पे एक चम्मच डाल दिया है। हनी को और नींबू के रस को हमें गैस बंद करने के बाद ही डालना है, इनको हमें पकाना नहीं है। तो यहाँ पे जो सूप है बनके तैयार हो गया है, लेकिन पीने से पहले इसको हम छान लेंगे ताकि जो हमने खड़े मसाले डाले हैं, साथ ही साथ जो रेसे होते हैं अदरक के, लहसुन के, वो भी निकल जाएंगे। सूप क्लीन हो जाएगा तो बच्चे बड़े सभी आराम से पी सकते हैं। तो पहले हम सूप को छान लेंगे ताकि जो मसाले हैं और जो रेसे हैं वो निकल जाएंगे, ताकि सूप है आराम से पी सके, हम इसे एंजॉय कर सकें।
और ये देखिए मैंने यहाँ पे सूप को छान लिया है, जितना वेस्ट मटेरियल है उसको हटा देंगे। तो ये हमारा विंटर स्पेशल बहुत बहुत हेल्दी और उतना ही tasty honey ginger garlic soup बनके तैयार हो गया है। ये सूप इतना हेल्दी है, इतना टेस्टी है कि इसे आप महीने में पंद्रह दिन भी लेंगे ना तो आपको इतना फ़ायदा मिलने वाला है कि बच्चे हो, बड़े हो, किसी को भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, सब बीमारी से बचे रहेंगे। पुरानी से पुरानी खांसी हो, सीने में जकड़न हो, बलगम का जम जाना हो, सिर्फ पंद्रह दिन आप पिए सूप को, आपको बहुत फ़ायदा दिखने वाला है। आपकी दवाइयाँ ख़त्म हो जाएंगी, इतने हेल्दी सूप होता है ये। अगर आपको गीली खांसी है तो आप ऐसे पी सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सूखी खांसी आ रही है तो आप इसमें हल्का घी डाल दीजिए, देसी घी, उसके बाद आप पियेंगे तो आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। आपकी सूखी खांसी मिनटों में गायब हो जाएगी। बहुत ही फ़ायदेमंद सूप है, ज़रूर बनाइएगा, खुद ही पीजिए, बच्चों को पिलाइए। अगर आपको आज की वीडियो मेरी टिप्स पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें और अपनी फैमिली फ्रेंड के साथ में इस वीडियो को शेयर करना तो बिल्कुल ना भूलिएगा। चलिए मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट रेसिपी के साथ में, अभी के लिए बाय बाय। आप मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, तो प्लीज़ फॉलो करिएगा। अभी के लिए धन्यवाद। Thanks to watch Priyanka kitchen zone.